भारत की सांस्कृतिक चेतना की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, केवल रामलला की प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो रही। और जो लोग इसका बॉयकॉट कर रहे हैं वो देश की राजनीति के इतिहास में एक हिमालयन ब्लंडर कर रहे हैं, उनके लिए पॉलिटिकल सुसाइड साबित होगा। तो कांग्रेस पार्टी प्राण प्रतिष्ठा का बॉयकॉट करके अपनी राजनीतिक आत्महत्या की गाथा लिख रही है। भारत की राजनीतिक कोई पार्टी अगर इसका बॉयकॉट करेगी तो जनता उसका बॉयकॉट करेगी।
और मुसलमान दोनों समाजों ने ये निर्णय स्वीकार कर लिया था। कुछ एक दो लोग ऐसे हैं जिनको आप बहुत दिखाते हैं, उनको गलत फहमी है और वो बोलते रहते हैं, पर उनके समाज में भी उनकी कोई सुनता नहीं।
सर आखिरी सवाल यह है, वो सुप्रीम कोर्ट पर भी आरोप लगा दिया, कहते वो भी इन सभी की है।
ऐसे लोगों का जिन्होंने संविधान की निष्ठा लेकर ऐसा कह रहे हैं, अपना वचन भंग कर रहे हैं।
Sir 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 कुछ लोग 22 जनवरी को काला दिवस मनाने की बात कर रहे हैं, कुछ Ram Mandir विरोधी, सर उनको क्या जवाब देना चाहेंगे सर आप?
जवाब तो उनको जनता देगी। उस दिन रात में ऐसी दिवाली होगी कि अगर लोग कोई आसमान से उन बस्तियों को देखेगा तो सोचेगा आज सूरज डूबा क्यों नहीं। पचास पाँच लाख मंदिरों में आठ करोड़ लोग उल्लास और आनंद से जमा होकर दृश्य देखेंगे, भंडारा करेंगे। कहीं कोई दुख, कहीं कोई कालिमा, कहीं कोई कालिख उस दिन नहीं होगी।
का उद्घाटन होने वाला है, क्या कहना चाहेंगे आप?
ऐतिहासिक दिन है, भारत की सांस्कृतिक चेतना की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, केवल रामलला की प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो रही। और जो लोग इसका बॉयकॉट कर रहे हैं वो देश की राजनीति के इतिहास में एक हिमालयन ब्लंडर कर रहे हैं, उनके लिए पॉलिटिकल सुसाइड साबित होगा। वो भारत के जनमानस से कट कट चुके हैं, ऐसे ही लोग केवल बॉयकॉट कर रहे हैं।
लोग कह रहे हैं कि 22 तारीख को काला दिन मनाया जाएगा, कुछ लोग हैं एक विशेष समुदाय के, वो कहते हैं कि 22 तारीख को काला दिन मनाएंगे हमारे लोग।
नहीं, मुझे नहीं लगता कोई भी काला दिन मनाएगा, और मुझे लगता है वो बाईस तारीख आते आते वो भी अपने घर में दिए जलाएंगे।
अच्छा, कुछ लोग हैं वो लगातार ये कह रहे हैं कि जब हमारी सरकार बनेगी तो हम इतिहास को दोबारा बदल के और दोबारा से मुगलों वाला इतिहास ला देंगे।
सरकार केवल रामलला की है, सरकार किसी पार्टी की नहीं है, सरकार किसी नेता की नहीं है, रामलला की सरकार है और ये बदलने वाली सरकार नहीं है।
जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी लगातार ये कह रही है कि ये जो 22 तारीख को उद्घाटन होने वाला है ये आरएसएस और bjp का एक प्रोग्राम है, तो इसमें जाने की कोई जरूरत नहीं है, क्या कहना चाहेंगे ऐसे लोग?
मैं तो फिर से कहना चाहता हूँ, कांग्रेस पार्टी प्राण प्रतिष्ठा का बॉयकॉट करके अपनी राजनीतिक आत्महत्या की गाथा लिख रही है। भारत के जनमानस से कटे हुए हैं। सैकड़ों सालों के बाद भारत की सभ्यता के इतिहास में एक ऐसा दिन आया है, भारत की राजनीतिक कोई पार्टी अगर इसका बॉयकॉट करेगी तो जनता उसका बॉयकॉट करेगी।
आपको क्या लगता है, वो लोग कह रहे हैं कि 2024 के लोकसभा इलेक्शन के लिए ये वोट बैंक लेने के लिए एक एजेंडा बनाया गया है bjp के द्वारा, अब 2024 में इसका उद्घाटन करके Ram Mandir का।
500 साल पहले होना चाहिए था ये काम, और 70 साल पहले तो हो ही जाना चाहिए था जब स्वाधीनता मिली है। आज प्रधानमंत्री modi जी के हाथों से हो रहा है। इसका कोई राजनीतिक फल देखने की कोशिश करे तो वो लोग, मैं फिर से कहता हूँ, ऐसे लोग जनता के मानस से कटे हुए लोग हैं।